Dear student and parents, Seneca School e-counseling round second का result आज 13 April को announce हो चुका है. इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि round second का result हमें किस तरीके से चेक करना है. और इसके अलावा सबसे important जो point है वो है accept, reconsider and exit. यानि कि accept करने की जो window है वो कब तक open रहेगी? बच्चों की जो medical है वो कब से start होंगे? medical की last date कब रहेगी? document verification कब तक करवाना है? तो इन सभी point पर हम यहाँ इस रीडियो में discuss करेंगे. लेकिन सबसे important जो point है हमारा वो है accept, reconsider and exit बटन के बारे में. यानि कि इसकी last date कब है और आपको किस तरीके से इनमें choice add करनी है? तो चलिए, start करते हैं. सबसे पहले हमें All India Senek School Admission Counseling की official website को open करना है, जैसा कि आपने round first में देखा होगा. और फिर हमें login बटन पर click करना होगा. login बटन पर जो आपकी detail है, यानि कि आपने एक counseling करते time जो detail चूज की थी, वो detail इसमें fill करनी है. इसके बाद में candidate का जो profile है, वो यहाँ पर open हो जाएगा. लेकिन हमें, जो हमारे left hand side में जो menu बटन है, इसके उपर हमें click करके candidate के result में जाना होगा. candidate के result का section open हो जाएगा. इस तरीके से candidate का result का section है, यह open हो चुका है. अब इसमें जो सबसे important बात है, कि यहाँ पर तीन बटन आपको देखने के लिए मिलेंगे. सबसे पहला जो है, वो है, accept and continue. second है reconsider and third है exit. और यह जो point है, इस पर parents ने पिसले बार बहुत ज़्यादा गलती की थी. क्योंकि कुछ बच्चे जो है, वो गलती से exit पर click कर दिया था, कुछ बच्चे reconsider करना चाते थे, लेकिन उन्होंने accept कर लिया था, और कुछ बच्चे accept करना चाते थे, उन्होंने reconsider कर दिया था. तो यह गलती हमें round two में नहीं करनी है, क्योंकि सैनिक स्कूल सोसाइटी ने clearly एक instruction एड किया है, कि parents को accept, reconsider और exit की जो choice दी गई है, इसको carefully complete करना है, अगर आप गलती करते हो, तो यह सभी बच्चों के लिए decision equal रहेगा, और अगर आपने exit कर दिया है, तो बच्चे को उसमें exit माना जाएगा, असेट कर लिया है, तो असेट में माना जाएगा, और reconsider कर लिया है, तो reconsider ही माना जाएगा, तो इसलिए आपके जो यह choice है, कि आपको ध्यान से choose करनी है, इसमें कोई गलती नहीं करनी, जैसा कि पिछली बार इसमें कुछ बच्चों ने सायद correction करवा लिया होगा, लेकिन अब की बार इसमें correction होने की गुंजाइश नहीं है, तो इस बात का विशेश रूप से ध्यान दे, अब second point जो है हमारा, वो यह है कि सैने की स्कूल की जो counselling है, इसका result तो आ चुका है, लेकिन इसमें हमारे पास जो accept, reconsider और exit जो button है, इसमें हमें accept करने के लिए सैने की स्कूल की द्वारा कितना time दिया गया है, तो हमें counselling process में जाकर, counselling schedule में हमें जाकर यह चेक करना होगा, और यहाँ पर आपको दिखाई भी दे रहा है, registration and choice filling, last date तो यहाँ पर 13 थी, और result जो है वो आज announce हो चुका है, अब सबसे important बात है, last date for accept allotted school, जो रहेगी round second के लिए 18 अप्रेल 2023 और रात को आप 11 बजकर 45 मिनट तक का आपको time दिया गया है, तो जिस भी candidate को accept, reconsider और exit बटन में जो भी choice उनको choose करनी है, तो आपके पास 18 अप्रेल तक का time सैने के स्कूल, society के द्वारा दिया गया है, तो इसी time के अंदर आपको ये process complete करनी है, ऐसा नहीं हो कि आप किसे भी करण से late हो जाएं और फिर बच्चा अच्छे मार्क चलाने के बावजूद भी उसमें रह जाए, तो ये गलती parents ना करें, जो गलती उन्होंने round first में की है, उसका दोराव बार बार ना करें, मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ सेकेंड बात आती है, इसमें जो medical test है, वो कब से start होंगी, तो medical test है candidate की, वो 15 अप्रेल 2030 से start होंगी, और ये 9 बज़े से start हो रहे हैं, और ये 27 तारिक तक ये medical जो हैं, ये चलेंगे, यानि कि जो medical और documents verification की last date है, round second के लिए, वो 27 अप्रेल 2030 रहने वाली है, यानि कि round second की जो प्रोसेस है, वो 27 अप्रेल को complete हो जाएगे, अब एक important जो इसमें है, जो कि इन बचों को फिस से इसमें problem आजती है, वो medical का exam date, venue और इन सभी के बाई, तो देखिए, फिर से हमें हमारा ये data है, ये login करना पड़ेगा, और यहां से हमें, बासी menu बटन पर जाना है, menu पर आप candidate result का section है, ये आपके सामने इस तरीके से open हो जाएगा, अब देखिए, आपके पास तीन choice यहां पर दी गई है, अगर accept and continue करते हैं, तो आपकी जो medical date है, वो कहां आपको मिलेगी, अगर reconsider करते हैं, तो बात ही अलग है, फिर तो आपको round third के लिए आपको include कर दिया जाएगा, और exit करते हैं, तो आपको permanent e-counseling से बहर निकाल दिया जाएगा, अब बात करते हैं कि candidate का medical venue है, वो कहां मिलेगा, जब candidate accept button पर click कर लेता है, तो जो allotment details है, यहां पर आपको medical center and reporting time, यहां पर आपको candidate का reporting time है, medical का date है, यह सभी आपको यहां पर मिल जाएगे, अब बात आत ही है कि कई candidates को sanic school के द्वारा medical का जो venue है, वो डाला नहीं जाता है, तो बेटा उस condition में आपको जिस भी sanic school में, आपका seat allotment हुआ है, उसी sanic school के help sign number पर जाना है, और उस sanic school में आपको बात करनी है, वहां पर आपको इस बात का solution मिल जाएगा, एक बार मैं फिर से repeat कर रहा करना है, कि आपको क्या करना है, पिछली बार जो mistake की, वह अब नहीं करनी है, ध्यान रहें, और जिन भी विध्यारतियों का admission हो चुका है, seat allotment हो चुका है, उनको best to pluck, और जिनका नहीं हुआ है, वो third round के लिए तैयार रहे हैं